साथी और एक बेहतरीन कहानी अब तक मैंने सैक्डो प्रेड़क कहानियां आप सभी को सुनाई हैं लेकिन ये मेरी सर्वस्रेष्ट कहानियों में से नंबर एक पर है सबसे छोटी कहानी है लेकिन प्रेड़ा दाई बहुत है एक बैलगाली जा रही थी और उस बैलगाली के पीछे एक कुटा जा रहा था तभी एक दूसरे कुटे की नजर पड़ी और उसने मन में विचार किया कि इस बैलगाली में कुछ खाने पीने की चीजे रखी हुई है और इसलिए ये कुटा पीछे लगा हुआ है तो दूसरा कुत्ता भी उसके पीछे हो गया थोड़ी दूर आगे बढ़ने के बाद एक तीसरे कुत्ते की नजर पड़ी है और उसने सोचा कि मेरे दोनों साथी कुत्ते बैलगाली के पीछे दोड़ते हुए भाग रहे हैं लग रहे कि बैलगाली में कुछ रखा है खाने पीने की चीज और इसी लिए पीछे लगे हुए हैं और तीसरा कुत्ता भी पीछे लग गया इसी प्रकार से चोथा पांचवा छटवा करते करते कुत्तों का क्रम बढ़ता चला गया और बैलगाली के पीछे दोड़ने लगे देखते ही देखते सैक्लों कुत्ते बैलगाली के पीछे लग गये और सभी बैलगाली के पीछे भागने लगे सभी कुत्तों को ये लग रहा थे कि बैलगाली में कोई खाने पीने की चीज है और जब ये रुकेगी तो वो सब मिलकर खाएंगे और लंबी कतार ऐसी कुत्तों की आगे बढ़ती चली जा रहे थी सबसे पहले वाला जो कुत्ता था वो सबसे आगे एकदम बैलगाली के नज़्दीक था तभी एक बुढ़े कुत्ते की नजर अपने साथियों के जुंड पर पड़ी और उसने देखा कि धेर सारे उसके साथी कुत्ते बैलगाली के पीछे दोड़ते हुए चले जा रहे उसके मन में भी विचार आया कि सायद बैलगाली में कुछ खाने पीने की चीज है और इसलिए मेरे साथी सब इसके पीछे पीछे दोड रहे है मगर उसे ने सोचा कि दोड़ने से पहले पहले पूछ तो लिया जाए कि आखिर ये सब क्यों दोड़ रहे हैं वो बुढ़ा कुत्ता सबसे पीछे वाले कुत्ते के पास पहुशता है और कहता है कि भाई ये तो बता बैलगाडी के पीछे दोड़ क्यों रहा है सबसे पीछे वाले कुत्ते ने जवाब दिया कि मुझे नहीं मालू आगे वाला दोड़ रहा इसलिए मैं दोड़ रहा हूँ वो बुढ़ा कुत्ता दूसरे वाले के पास पहुचा और उसने उससे कहा कि भाई तू बता तू आगे क्यों दोड़ रहा है उसने भी वही जवाब दिया कि मेरे आगे वाला दोड़ रहा है और इसलिए मैं भी दोड़ रहा हूँ उस बुढ़े कुत्ते ने तीसरे चोथे पांचवे ऐसे क्रमसे लगातार सभी कुत्तों से पूस्थता रहा लेकिन सभी का एक जवाब था कि मेरे आगे वाला दोड़ रहा है इसलिए मैं भी दोड़ रहा हूँ अंत में वो बूरा कुत्ता दोड़ता दोड़ता सबसे पहले वाले कुत्ते के पास गया जो एकदम बैलगाली के नजदीक था और लंबे समय से यानि काफी समय से सबसे पहले वही बैलगाली के पीछे दोड़ रहा था बूरे कुत्ते ने उससे पूछा कि भाई ये तो बता कि बैलगाली के पीछे क्यों दोड़ रहा है उस कुत्ते ने जवाब दिया जरा आप सभी सवाल का जवाब सुनिएगा और तालिया बजाय भी ना आप सभी नहीं रह सकते हैं उस कुत्ते ने कहा कि ये बैलगाडी रुकेगी जहां पर मैं वहाँ पैर उठा कर पेसाब करूँगा इसलिए मैं इसके पीछे दोड़ रहा हूँ मगर मेरे पीछे धेर सारे जो कुत्ते दोड़ रहें इसके बारे में मुझे कुछ भी नहीं पता जब ये बात सारे कुत्ते पीछे जो दोड़ रहे थे उन्होंने सुनी तो ठगे के ठगे रह गए वो सर्म से पानी पानी हो गए सारे कुटों ने सर्म से कहा कि साला मैं क्यूं दोड़ रहा था मुझे ही नहीं पता साथ ही ओ जीवन में आप भी याद रखिए आप भी किसी भीड में किसी सैलाब में सामील होने के लिए अगर जाते हैं तो सबसे पहले उसका कारण पूछिए कि आखिर ये भीड की सोर जा रही है ये सैलाब की सोर जा रहा है इसका कारण क्या है इसका हेतू क्या है इसका उदेश क्या है जब आपको इसका कारण पता चल जाए तब आप सामील होईए अगर आप बिना कारण के ऐसे सहलाब में भीड में जाएंगे तो तमाम कुत्तों की तरह आप भी उसमें गुम हो जाएंगे आप भी खो जाएंगे आपकी भी कोई पहचान नहीं होगी इसलिए भीड में गुम नहीं होईए भीड में खोईए मत भीड में अपनी पहचान को खदम मत करिए सबसे पहले भीड के कारल भीड के उद्देश के बारे में जान लीजिए और फिर उसमें सामिल होने की कोशिस करिए